हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स। I hope कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रेपरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज हम अपना जीके का पार्ट नंबर पता नहीं, याद नहीं आ रहा कितना भी पार्ट नंबर लेकर आए हैं। चलिए जो भी हो, आज का बच्चा लेक्चर सिर्फ लर्न करने वाला है, ज़्यादातर लेक्चर सिर्फ लर्न करने वाला है। समझना क्या है इसमें, बस आपको नेम्स बताऊंगा पास का। आज हम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं समझने वाला, तो दर्रा और पठार पढ़ रहे हैं। ये भी बताऊंगा दर्रा और पठार क्या होता है। तो बस आज का लेक्चर सिर्फ लर्न करने वाला है, समझ के और सिर्फ लर्न करने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना टॉपिक बिना किसी देरी के। तो आज का टॉपिक है पास एंड प्लेट्यू। कौन सा है? पास एंड प्लेट्यू, जिसे हिंदी में दर्रा, पास को दर्रा कहा जाता है और प्लेट्यू को पठार कहा जाता है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन आपके मन में आता होगा, what is pass? Sir पढ़ा तो रहे हो पास और दर्रा, पास मतलब कि जिसे हिंदी में दर्रा कहा जाता है। सर ये बताइए तो सही है बच्चा, ये दर्रा क्या होता है सर? तो बच्चा कोई इसकी डेफिनेशन है, आपको डायग्राम के सहारे में समझाता हूँ। आपने माउंटेन्स देखे होंगे, माउंटेन्स आप सबने देखे होंगे। देख लीजिए माउंटेन्स के बीच में से ये जो रास्ता होता है पानी आने जाने के लिए, जहाँ से आने जाने के लिए, इसे ही हम दर्रा कहते हैं। और भी अच्छे से तरीके से आपको इस डायग्राम में समझ में आ जाएगा। मैं देख लीजिए इधर माउंटेन, इधर माउंटेन है, ये बीच में से पास जा रहा है। पास मतलब कि अगर दूसरा मीनिंग पास करे तो पास मतलब कि पास से गुजर गया, पास मर होकर गुजर गया, पास में होकर गुजर गया। तो ऐसे हम बोल सकते हैं एक सिंपल लैंग्वेज में, वन वर्ड लैंग्वेज में, कि माउंटेन के बीच में से जो रास्ता होता है उसे पास कहा जाता है। माउंटेन के बीच में से जो रास्ता होता है उसे पास कहा जाता है, वो चाहे रोड वाला हो या चाहे वाटर पास हो, वाटर पास हो या रोड पास हो, तो उसे हम पास ही कहते हैं। I hope कि आपको समझ में लग गया होगा। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पास पढ़ लेते हैं जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हमने नॉर्थ से स्टार्ट किया है, सबसे पहले हमने नॉर्थ से स्टार्ट किया है। नॉर्थ से स्टार्ट किया तो सबसे पहले हमने नॉर्थ में क्या आ गया, नॉर्थ में आ गया जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख। तो इसमें पढ़ लेते हैं कि कौन कौन सा कौन सा पास है जम्मू और कश्मीर में और लद्दाख में। तो जम्मू और कश्मीर इसमें सबसे पहला पास है बनिहाल पास, सबसे पहला पास है बनिहाल पास। फिर दूसरा पास, ये बच्चा इसको सिर्फ ऐसे ही समझना ही है, मैं जैसे जैसे रिपीट करता रहूँगा आप उसको आप अपने नोट्स में लिख लीजिए। मैं कम से कम एक पास को दो तीन बार रिपीट्स करूँगा कि आपके दिमाग में लेक्चर देखने के बाद, लेक्चर देखें, फिर उसके बाद साथ साथ में नोट्स मत बनाइएगा, लेक्चर देखिएगा पहले मेरा, उसके बाद जितने आपको माइंड में याद रखते हैं रफ कॉपी पर लिखिए, देखिए कितने आपने लिख पाए, फिर उसके बाद मेरा लेक्चर फिर दोबारा लिखिए, फिर अपने फेयर नोट्स बनाइए, फिर फेयर नोट्स बनाने के बाद फिर रफ कॉपी पर लिख के दे दिए, पास का कल्याण कर दोगे आप लोग, पास का कल्याण, पास आपको समझ में लग जाएंगे। हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ मैं, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, जो बच्चा ऐसे करेगा जैसे मैंने अभी आपको बताया उसको हंड्रेड परसेंट ये पास आज के आज ही, मतलब कि टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर ही आपको पास याद हो जाएंगे।
दूसरा पास कौन सा है? खरदुंगला पास। दूसरा पास कौन सा है? खरदुंगला पास। ये जो खरदुंगला पास है ये हाईएस्ट मोटरेबल पास है। मोटर एबल, मोटरेबल से आप सब लोग समझ गए कि मोटरसाइकिल, मोटरेबल मतलब कि मोटर से चलने वाला कोई भी गाड़ी। मान लीजिए कि ये जैसे माउंटेन है, ये सबसे हाईएस्ट है, तो यहाँ से माउंटेन ट्रांसपोर्ट्स गुजर रहे हैं, transport motorcycle, cycle, truck, car, bus गुजर रहे हैं, तो ये जो सबसे ऊपर पास होता है उसे ही क्या कहा जाता है, उसे जो पास होता है माउंटेन्स में वो कौन सा है, जहाँ पर सबसे ऊंचा पास मतलब कि दर्रा कौन सा है जहाँ पर मोटर जगह मोटरसाइकिल आवाजाही के साधन गुजर सकते हैं, कौन सा पास है वो? खरदुंगला पास। कौन सा पास है? खरदुंगला पास। देखिए जैसे मैंने लिखा है उच्चतम मोटर योग्य पास, सबसे ऊंचा मोटरेबल पास। दूसरा पास कौन सा है? चांगला। दूसरा पास कौन सा है? चांगला। बच्चा ये ला को, ला को ही पास कहा जाता है, ला को ही पास कहा जाता है। आप सब बच्चा बताइए ये ला को पास, ये पास को ला किस लैंग्वेज में कहा जाता है? ये पास को ला किस लैंग्वेज में कहा जाता है? आप लोग सब लोग बताइए। चांगला पास, चांगला पास, चांगला पास कौन से हैं, किसमें है? लद्दाख में, लद्दाख यूनियन टेरिटरी में है। अगला आ गया बुर्जीला, अगला आ गया बुर्जीला। ये बुर्जीला कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। ये बच्चा ऐसे ही इसको याद करना है, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ आप लोग बार बार रिपीट करते जाइए, रिपीट करते जाइए। मैं बोल रहा हूँ कि मैं आपको रिपीट करता जाऊँगा। चांगला पास, चांगला पास कहाँ है? लद्दाख में है। फिर कौन सा आ गया? बुर्जीला। बुर्जीला पास कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में है। फिर कौन सा आ गया? जोजिला। फिर कौन सा आ गया? जोजिला। जोजिला पास कहाँ है? लद्दाख में है। फिर जम्मू एंड कश्मीर के और लद्दाख के पास खत्म हो गए। फिर रिपीट कर देता हूँ कि आपको दोबारा देखने की जरूरत ही ना पड़े। नोट्स बनाते बनाते तक आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में आपको याद भी हो जाए, आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट में याद भी हो जाए, और होने भी चाहिए बच्चा। ये कुछ ज़्यादा इतने हार्ड नहीं है कि इसके लिए आप फालतू टाइम निकालेंगे, एक्सेस अपना टाइम निकालेंगे। आगे टाइम बहुत कम चल रहा है। तो जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में कौन सा पास है? सबसे पहले बनिहाल पास है। बनिहाल के पास के बाद खरदुंगला पास है। ये जो खरदुंगला पास है हाईएस्ट मोटरेबल पास है, बता दिए मोटरेबल पास क्या। फिर अगला आ गया चांगला पास। चांगला पास कहाँ है? लद्दाख में है। फिर अगला आ गया बुर्जीला पास। बुर्जीला पास कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में है। फिर आ गया जोजिला पास। जोजिला पास कहाँ पर है? लद्दाख में है। फिर अगला हमारा कौन सा स्टेट आ गया? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के कौन कौन से इंपॉर्टेंट पास हैं? तो चलिए बच्चा बताइए, बच्चा ये मुझे बताइए कि ये सब पास हैं, ये जो नीचे वाले साइड में है ये बिहार में, बिहार में तो कोई माउंटेन है ही नहीं, इधर मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, इधर सब तो माउंटेन है, तो इसमें पास कहाँ से होंगे? तो जाहिर सी बात है इसमें पास होंगे नहीं। पास मैंने अभी कहा दो माउंटेन के बीच में से जाने वाला रास्ता उसे पास कहा जाता है। इधर बिहार, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश में तो बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, इस यहाँ सब तो पहाड़ नहीं है, तो यहाँ सब पास नहीं बनेंगे। कई बच्चों का क्वेश्चन बन सकता था, सर बिहार, हम लोग Bihar Paramedical का तैयारी कर रहे हैं तो सर बिहार का पास तो बताइए, बाकी पूरे जहान का बता दिए। तो बच्चा बिहार में कहाँ माउंटेन है कि वहाँ पर पास बनेगा। चलिए यहाँ पर आ गए हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट पास हैं? तीन पास है हिमाचल प्रदेश के अंदर।
बरलाचा पास, दूसरा शिपकीला, मैंने अभी कहा ला को ही पास कहा जाता है। ये मुझे बताइए कि ये किस लैंग्वेज में कहा जाता है इसे। अगला गया रोहतांग पास, रोहतांग पास, रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश में कौन कौन सा पास है? बरलाचा पास, शिपकी पास और रोहतांग पास। अगला हमारा कौन सा आ गया? उत्तराखंड। उत्तराखंड के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट पास हैं? जैसे मैंने सेम टू सेम लिखा है, आप भी सेम टू सेम डिटो अपने नोट्स पर उतार लीजिएगा, इसे याद करने में आसान आसानी रहती है। उत्तराखंड, उत्तराखंड स्टेट में कौन कौन सा पास आ गया? नीति पास, माना पास और लिपुलेख पास। कौन कौन सा आ गया? नीति पास, माना पास और लिपुलेख पास। नीति पास, माना पास और लिपुलेख पास। देख लीजिए जैसे जैसे मैं आपको पढ़ाते जा रहा हूँ, जैसे जैसे होगा इसके बाद पूरे के पूरे मिक्स क्वेश्चन आएंगे। वैसे ही फोर, इस बार तो थ्री आवर्स का आया कम से कम, अगली बार कोशिश करूँगा फोर टू फाइव आवर्स का हो। तैयार हो जाइए बस, अगली बार कोशिश करूँगा। अगला कौन सा आ गया? सिक्किम। अगला कौन सा आ गया? सिक्किम आ गया। सिक्किम के अंदर दो ही पास हैं, कौन सा सा है? नथुला और जलेपला। सिक्किम के अंदर कौन कौन से हैं? नथुला और जलेपला। फिर आ गया अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के अंदर कौन कौन से हैं? बमला, बोमदिला और सीला। बमला, बोमदिला और सीला। अगला गया इंडिया, म्यांमार और चाइना। इंडिया, म्यांमार और चाइना, ये तीनों का, तीनों इंडिया, म्यांमार और चाइना, इन तीनों के बीच में से गुजरता है एक पास। इन तीनों के बीच में से एक पास गुजरता है। कौन सा पास गुजरता है? दीपू पास। कौन सा पास गुजरता है? दीपू पास। दीपू पास गुजरता है इंडिया, म्यांमार और चाइना के तीनों के बीच में से। अगला गया महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में घाट होता है। महाराष्ट्र में क्या होता है? घाट होता है। घाट पता है आपको, नदी किनारे बोला जाता है घाट, तो बस महाराष्ट्र में उसी को ही एक पा घाट बोल दिया गया है, जैसे पास बोल दिया गया है, जैसे नदी किनारे घाट बोल दिया गया है। महाराष्ट्र में कौन सा आ गया? भोर घाट और ठाट घाट। भोर घाट और ठाट घाट। अगला आ गया केरला। केरला में कौन कौन सा आ गया? पाल घाट और सेनकोटा पास। पाल घाट और Sengottai pass. Point to be noted students, ला, पास, घाट, तीनों का मीनिंग बच्चा एक ही है, तीनों का मीनिंग एक ही है, याद रखिए। कंफ्यूज कर सकता है, कंफ्यूज कर सकता है। किसे कंफ्यूज करता है? जो सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप पढ़ के गया, जो पूरी थ्योरी पढ़ के गया है वो तो पास तो याद रखेगा ही रखेगा, ला भी याद रखेगा और घाट भी याद रखेगा। मतलब कि उसका चांसेस ही नहीं अगर ऐसा घाट के पा ला के और पास के क्वेश्चन आ गए उसका क्वेश्चन गलत हो। चलिए अगले आ गए हमारा, अगला क्वेश्चन आ गया हमारा प्लेटू, प्लेट्यू जिसे हम पठार कहते हैं। तो सर ये क्या होता है, पठार क्या होता है? पास तो समझ लग गया कि दो माउंटेन के बीच में से या दो नदियों के बीच में से जाने वाला रास्ता पास, ला और घाट कहलाया जाता है। तो सर प्लेट्यू क्या कहलाया जाता है? ये दो नदियों के माउंटेन बीच में कुछ नहीं होता और सीधे इधर नहीं बचा, ये पूरा पूरा अलग है। देख लीजिए, जमीन का वो हिस्सा जो चारों तरफ से पानी से घिरा होगा उसे पहटा उसे पठार कहते हैं। जमीन का वो हिस्सा, ज़मीन का, ये मान लीजिए ज़मीन का वो हिस्सा जो तीनों तरफ से, जो तीनों तरफ से पानी से घिरा, ये मान लीजिए कि इधर ज़मीन है, इधर मान लीजिए कि रास्ता है, ये तीनों तरफ से घिरा है, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी। ज़मीन का वो हिस्सा, समझ गए होंगे अब इतना इसमें क्या समझाऊं। ज़मीन का वो हिस्सा जो चारों तरफ से पानी से, सॉरी चारों तरफ से पानी से घिरा होगा उसे पठार कहते हैं। सॉरी बच्चा, तीनों तरफ से नहीं, चारों तरफ से जो हिस्सा ज़मीन का घिरा होगा चाहे उसे पठार कहा जाता है। मान लीजिए कि ये ज़मीन, ये ज़मीन है, ये चारों तरफ से पानी से घिरा है, तो इसे क्या बोल देंगे हम लोग, इसे हम लोग प्लेट्यू बोल देंगे इंग्लिश में, और हिंदी वाले बच्चे क्या बोल देंगे, हिंदी वाले बच्चे पठार बोल देंगे। हिंदी वाले बच्चे क्या बोल देंगे, हिंदी वाले बच्चे पठार बोल देंगे। तो चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंट पठार कौन कौन से कहाँ पर हैं। हाँ, तो इंडियन प्लेट्यू को, इंडियन पठार को एक और नाम से जाना जाता है। इंडिया पठार को एक और नाम से जाना जाता है, क्या नाम से, प्रायद्वीपीय पठार। और इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, पेनिनसुलर, पेनिनसुलर प्लेट्यू। हिंदी में क्या बोलेंगे, हिंदी में क्या बोलेंगे, इंग्लिश में बोलेंगे पेनिनसुलर प्लेट्यू और हिंदी में क्या बोलेंगे, प्रायद्वीपीय पठार। किसे कहा जाता है, भारत के पठार को प्रायद्वीपीय पठार भी कहा जाता है। Indian plateau is also called peninsular plate. चलिए देखते हैं मालवा, मालवा, मालवा का पठार। मालवा का पठार कहाँ कहाँ पर है? मालवा का पठार तीन स्टेट्स में, कहाँ पर पे, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है, और मध्य प्रदेश में, गुजरात में और राजस्थान में है, तीनों में है। तीनों में कौन है, तीनों में मालवा का पठार है। तीनों में कौन है, मालवा का पठार है। तीनों में कौन है, मालवा का पठार है। एक मान लीजिए कि एक मालवा नाम का अंकल है, ऐसे याद कर लीजिए लॉजिक बना के। मालवा नाम का अंकल है, वो मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात तीनों जगह घूमने गया है और वहाँ ही हर बार छुट्टियों में यहाँ ही घूमने जाता है। ऐसे याद रखेंगे तो कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे। अगला कौन सा आ गया, बुंदेलखंड। अगला कौन सा आ गया, बुंदेलखंड का पठार। अगला कौन सा आ गया, बुंदेलखंड का पठार। बुंदेलखंड का पठार कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में है और मध्य प्रदेश में है। बुंदेलखंड का पठार कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों में कंबाइन है। अगला आ गया बागलखंड। याद रखिएगा वो बुंदेलखंड है जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में है, और ये बागलखंड है, ये बागलखंड है। बागलखंड किसके किसके बीच में है, किसके किसके साथ में है, बागलखंड का पठार मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में। अगला आ गया दंडकारण्य पठार। अगला आ गया दंडकारण्य पठार। दंडकारण्य पठार कहाँ पर है, ये अकेला सर छत्तीसगढ़ में है। दंडकारण्य पठार कहाँ पर है, ये अकेला दंडकारण्य पठार छत्तीसगढ़ में है। अगला कौन सा आ गया, तेलंगाना पठार। अगला कौन सा आ गया, तेलंगाना का पठार। तेलंगाना का पठार है तो कहाँ होगा बच्चा, नाम से ही पता चल रहा है, तेलंगाना का पठार है तो कहाँ, तेलंगाना में ही होगा। फिर अगला कौन सा आ गया, डेक्कन प्लेट्यू। डेक्कन प्लेट्यू, दक्कन का पठार ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये पूछा भी जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। दक्कन का प्लेट्यू, दक्कन का प्लेट्यू कहाँ पर है, महाराष्ट्र में है। और इस दक्कन के प्लेट्यू को क्या कहा जाता है, लावा पठार भी कहा जाता है इस दक्कन के प्लेट्यू को। इस दक्कन के प्लेट्यू को क्या कहा जाता है, इस दक्कन के प्लेट्यू को लावा पठार भी कहा जाता है। अब कई बच्चे बोलेंगे कि सर इसे लावा पठार क्यों कहा जाता है, इसे लावा प्लेट्यू, इसे लावा प्लेट्यू क्यों कहा जाता है? बच्चा ये थोड़ा ज़्यादा ही हाई लेवल में हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा डीपली घुस जाएंगे। अगर इन सब में मैं हर टॉपिक में ऐसे ऐसे डीपली घुस के गया तो आपका सिलेबस ना मात्र हो जाएगा, आपका सिलेबस कंप्लीट ही नहीं होगा। आप बताइए आपको सिलेबस कंप्लीट करना है अच्छे से या मैं पूरा अंदर घुस घुस के पढ़ाऊँगा? अंदर अगर मैं अंदर घुसा, ये डेक्कन प्लेट्यू के अंदर घुसा तो कम से कम दो से तीन दिन इस दक्कन प्लेट्यू में ही लग जाएंगे, दो से तीन दिन इस दक्कन प्लेट्यू में ही लग जाएंगे। ये बच्चा कोई छोटी मोटी चीज़ें नहीं है, ये छोटी मोटी चीज़ें नहीं है जितनी छोटी मोटी आप लोग समझ रहे हो कि ऐसे नाम नूम याद कर लिए। अभी तो बहुत कुछ आपको पढ़ाना है, अभी तो आपको बहुत कुछ पढ़ाना है। पैंथेलिशिया, अंगारा लैंड, गोंडवाना लैंड, कई बच्चों ने, जिस बच्चों ने नाम सुने तो कमेंट कीजिएगा, आपने पैंथेलिशिया, गोंडवाना लैंड, अंगारा लैंड, ये सब चीज़ों के नाम सुने या नहीं सुने? तो डेक्कन प्लेट्यू को और क्या जा, कहा जाता है? डेक्कन प्लेट्यू को लावा पठार भी कहा जाता है और ये इंडिया का सबसे लार्जेस्ट पठार भी है। मैंने कहा ना डेक्कन प्लेट्यू पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। कैसे पूछा जाएगा डेक्कन महा, ऐसे पूछा जाएगा जो महाराष्ट्र में जो पठार है क्या वो इंडिया का सबसे लार्जेस्ट पठार है घुमाने के लिए? हाँ लार्जेस्ट पठार है। अगर पूछ देगा कि इंडिया का लार्जेस्ट पर, पठार महाराष्ट्र में है, हाँ तो कौन सा है महाराष्ट्र में? दक्कन प्लेट्यू। कौन सा है? दक्कन प्लेट्यू। कौन सा है? दक्कन प्लेट्यू। और अगर पूछ देगा दक्कन प्लेट्यू को लावा प्लेट्यू भी कहा जाता है, पूछ देगा महाराष्ट्र में जो लावा प्लेट्यू है वो इंडिया का लार्जेस्ट पठार है, तो बच्चा पढ़ के गया होगा अकेला, तो बच्चा पढ़ के गया होगा सर हमने तो दक्कन पढ़ा था, दक्कन पढ़ा था। और जो थ्योरी वाला बच्चा, मतलब कि जो हमेशा कंसेप्ट पे ध्यान देता है वो तो पढ़ेगा दक्कन प्लेट्यू को लावा प्लेट्यू भी कहा जाता है, तो उसका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। ये पावर होता है कंसेप्ट वाइज और थ्योरी पढ़ने का। मैं हमेशा, मैं हमेशा कंसेप्ट वाइज और थ्योरी पढ़ता हूँ और पढ़ाऊँगा, पढ़ता था और पढ़ाऊँगा आपको हमेशा कंसेप्ट वाइज प्लस थ्योरी ही पढ़ाऊँगा आपको। और हमेशा लास्ट में जैसे थ्री टू फोर आवर्स सारे मिक्स क्वेश्चन आ जाएंगे। जैसे आपको जियोग्राफी में आए, जिन बच्चों के जियोग्राफी में सारे के सारे क्वेश्चन निकले तो उनको paramedical, paramedical क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता, पैरामेडिकल क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता। चलिए नेक्स्ट, अगले तो सिंपल सिंपल आ गए। कर्नाटका का पठार नाम से पता चल रहा है कहाँ पर है, कर्नाटका में। मेघालय का पठार कहाँ पर है, मेघालय में। छोटा नागपुर पठार ये इंपॉर्टेंट है, छोटा नागपुर पठार दो बता दिए, एक दक्कन प्लेटू इंपॉर्टेंट है और ये छोटा नागपुर पठार इंपॉर्टेंट है। छोटा नागपुर पठार कहाँ पर है, छोटा नागपुर पठार कहाँ पर है, झारखंड में है। छोटा नागपुर पठार कहाँ पर है, झारखंड में। फिर मैं आपको रिपीट कर देता हूँ जो जो इम्पोर्टेंट कहा मैंने, कौन सा इम्पोर्टेंट था। हम्म। इंडिया के पठार को क्या कहा जाता है, इंडिया के पठार को पेनिनसुलर पठार भी कहा जाता है। और मैंने अभी बताया दक्कन प्लेट्यू, दक्कन प्लेट्यू महाराष्ट्र में है, आल्सो कॉल्ड लावा प्लेट्यू, और ये इंडिया का सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्लेट्यू है। और एक बताया छोटा नागपुर पठार, छोटा नागपुर पठार कहाँ पर है, छोटा नागपुर पठार झारखंड में है, छोटा नागपुर पठार झारखंड में है। और आपने आपको बताया ला पास और घाट तीनों का मतलब सेम ही होता है। कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा, कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा। अगर एग्जामिनर सिर फिरा हुआ निकला तो वो पास काट के ये इन दोनों में कंफ्यूज कर सकता है, और ज़्यादा कंफ्यूज करना हो तो घाट भी काट देगा और ला भी काट देगा। आप लोग सोचोगे कि यार ये बुर्जीला, चांगला, जोजीला, शिपकीला ये सब है क्या, नथुला, जलेपला, बूमला, बोमदिला, सीला, ये सब है क्या? ये सब मैंने अभी किसके नाम लिए, ये मैंने पासिस के नाम लिए, जिसे हिंदी में दर्रा भी कहते हैं, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, जिसे हिंदी में दर्रा कहते हैं। I hope कि आप सबको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा नहीं, होना ही चाहिए, क्योंकि बच्चा बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ा रहे हैं। तो जो बच्चे इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।